अस्सलाम वालेकुम। आज आपके साथ मैं शेयर करूंगी आलू बैंगन की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। तो हम बनाएंगे aloo bharay masaledar baingan, बहुत मज़ेदार बनेंगे। तो चले फिर बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने बैंगन लिए हैं गोल वाले, इस तरह छोटे साइज़ के। तो ये देखिए, ये गोल वाले छोटे साइज़ के बैंगन हैं। अब इसे हम पहले काट लेते हैं। तो इसमें आपको कटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, वो देखनी पड़ेगी कि किस तरह से होगी। तो पहले इसका बैंगन का ग्रीन पार्ट जो है वो इस तरह से अलग कर देना है। ना सिर्फ ग्रीन पार्ट को अलग करना है, आपने इसमें दूसरी साइड से भी थोड़ा सा काट लेना है। अब इसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि इसकी कटिंग कैसे करनी है। तो पहले आपने सेंटर में से इस तरह काटना है, लेकिन बिल्कुल एंड तक नहीं काटना, एंड से थोड़ा सा ऊपर तक छोड़ देना है, ताकि बैंगन जो है वो जब हम काटें तो अलग-अलग नहीं हो, आपस में इसके पीस जो हैं वो जुड़े रहें। इसलिए ये कटिंग इस तरह से करनी है। तो ये देखिए, इस तरह ये ऐसे कटिंग करनी है। तो इस तरह से एक बैंगन के छः हिस्से बन जाएंगे, ये देखें। और ये देखें, इसका दूसरी साइड से ये मैंने बिल्कुल एंड तक नहीं काटा है, तो ये ऊपर तक इसका रहने दिया है। और ये देखें, ये इस तरह से एक तो बैंगन को चेक कर लेना है और उसके बाद जो है बैंगन को पानी में डिप करके रख देना है। अब इसी तरह एक और बैंगन लेना है। अब मैंने आपको पहले बताया कि ग्रीन पार्ट कैसे अलग करना है। अब आप इस तरह से भी ग्रीन पार्ट को अलग कर सकते हैं और इसी तरह दूसरी साइड से भी कर सकते हैं। अब इसे भी काटते हैं और ये कटिंग आपने गौर से देखनी है, इसलिए मैं आपको एक और बैंगन दिखा रही हूँ, क्योंकि कटिंग इसकी अच्छे से होगी उसके बाद ही हम इसमें फिलिंग कर सकेंगे। तो ये आपने ख़ास ख्याल रखना है कि बिल्कुल एंड तक बैंगन को नहीं काटना, इसके पीस जुड़े रहने चाहिए। तो ये मैंने दूसरा बैंगन भी काट लिया। अब इसे भी मैं पानी में भिगो दूंगी और इसे भी चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये भी बिल्कुल अंदर से ठीक है, ख़राब नहीं है। तो इसे भी पानी में भिगो देते हैं। तो मैंने लिए थे पाँच बैंगन, तो इन पांचों को मैंने काट के पानी में भिगो दिया है। तो ये देखें, अब इसके बाद मैं लूँगी उबले हुए आलू। तो बना रहे हैं हम आलू बैंगन, लेकिन आज हम डिफरेंट तरीके से बना रहे हैं, इसलिए मैंने आलूओं को पहले से बॉईल कर लिया। तो इसके लिए लिए हैं मैंने तीन आलू। अब आलू को कश करना है। यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कि आपने मैश अच्छी तरह करना है, चाहे आप कश कर लें, इससे क्या होगा कि छोटी से छोटी गुठली भी नहीं रहेगी और अच्छी तरह से मैश हो जाएंगे। क्योंकि आलूओं की हमने फिलिंग करनी है बैंगन में, तो अगर हम अच्छे से मैश नहीं करेंगे तो वो गुठलियाँ रहेंगी और वो फिलिंग में सही से नहीं आएंगी, इसलिए अगर कश कर लेंगे तो वो ज़्यादा अच्छे रहेंगे। अब हम इसमें थोड़े से मसाले डालते हैं ताकि आलू फीके से ना रहें, इसमें फ्लेवर आ जाए। तो उसके लिए मैंने डाला है एक चम्मच नमक और एक चम्मच इसमें मैंने डाली है पिसी हुई लाल मिर्च, थोड़ी सी हल्दी और इसमें मैं एक चम्मच डाल रही हूँ कॉर्नफ्लावर। एक चम्मच भर के डालना है, नहीं तो दो चम्मच डाल दीजिएगा। तो कॉर्नफ्लावर हम क्यों डाल रहे हैं, इसकी एक रीज़न है।
कॉर्नफ्लावर डालने से आलूओं की अच्छे से बाइंडिंग हो जाएगी और जब हम इसकी फिलिंग करेंगे बैंगन में तो आलू बाहर नहीं आएंगे, इसीलिए मैंने इसमें कॉर्नफ्लावर डाल दिया है। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसकी फिलिंग कैसे करनी है। तो आपने इस तरह से बैंगन लेना है और इसमें थोड़ा-थोड़ा इन पार्ट्स को अलग करके इसमें आलू भरते जाना है। तो इसी तरह हर पार्ट में जो हमने एक बैंगन के छः पार्ट बनाए थे, इन छः के छः में थोड़े-थोड़े आलूओं की इस तरह से फिलिंग कर देनी है। और फिलिंग भी बहुत ज़्यादा भरनी नहीं है, बस थोड़ी-थोड़ी करनी है, क्योंकि अगर हम ज़्यादा भर देंगे तो बैंगन जो है वो टूट जाएंगे, तो हम जो इसको शेप देना चाहते हैं वो फिर नहीं दे सकेंगे। इसलिए हर पार्ट में जो हमने कट किया है उसमें थोड़ी-थोड़ी सी फिलिंग कर देनी है। तो ये देखिए इस तरह से आपने फिलिंग करनी है। तो ये बैंगन की रेसिपी जो है ये आपने ज़रूर ट्राई करनी है। ये इतने मज़े के बनते हैं और इतने डिफरेंट हैं कि आप दावत भी कर रहे हो तो उसमें भी आप ये रेसिपी बना सकते हैं। तो एक बैंगन की मैंने ये फिलिंग कर ली है। तो ये देखें ये कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ही ज़बरदस्त बन गई है। अब इसमें हमने आलू डाले हुए हैं, आलूओं से फिलिंग होगी और इसकी लुक भी बहुत अच्छी आ गई है। तो इसी तरह मैं अब सारे आलूओं को बैंगन में फ़िल कर दूंगी। तो ये मैंने सारे आलू जो हैं वो बैंगन में फ़िल कर दिए हैं, थोड़े से बच गए थे तो वो मैं आपको बताऊंगी उसका इस्तेमाल भी कहाँ करना है। अब हम क्या करेंगे, पैन में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और उसमें ये जो पार्ट है आलू वाली साइड का, ये हम पहले नीचे रखेंगे। इसको हमने हल्का सा फ्राई करना है। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊँ, इसीलिए मैंने इसमें कॉर्नफ्लावर डाला था, क्योंकि अगर हम इसे फ्राई करते तो आलू जो है वो सारा मिक्सचर उसका बह जाता। उसके लिए ज़रूरी था कि थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर डाल देते। तो मैंने थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर डाला है और इसको एक ही साइड से हम फ्राई करेंगे। तो ये देखें ये हाफ साइड इसकी जो है वो कुक हो चुकी है और इसे कलर भी अच्छा सा आ गया। अब इसमें फिलिंग भी जो है वो नहीं निकली। अब मैंने सारे बैंगन निकाल लिए हैं। अब दोबारा से पैन में मैंने आधा कप ऑयल डाला है और इसमें मैंने डाल दिया है एक पिसा हुआ प्याज, क्योंकि हम बना रहे हैं इसकी मज़ेदार सी ग्रेवी। तो वो बैंगन जो हैं वो एक साइड से कुक हो गए थे तो उन्हें मैंने रख दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, दूसरी साइड इस ग्रेवी में कुक कर लेंगे। तो ये देखिए प्याज जब लाइट ब्राउन हो जाए इसके बाद इसमें डालना है लहसुन अदरक का पेस्ट दो चम्मच। अब इसे हम मिक्स करेंगे और इसे भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे और उसके बाद फिर हम इसमें डाल देंगे थोड़े से मसाले। तो पहले हमने आलू में मसाले डाले तो अब हम इसकी ग्रेवी में भी मसाले डाल लेते हैं। तो इसके लिए मैं डाल दूँगी एक चम्मच नमक और डेढ़ चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च और इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी ज़ीरा पाउडर एक चम्मच और धनिया पाउडर दो चम्मच। ये मैं आपको बता दूं कि नमक मिर्च जो है ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट किया करें। अगर आपको स्पाइसी थोड़ा कम रखना हो तो आप मिर्चें एक चम्मच कर दीजिएगा, लेकिन अगर आपको हमारी तरह थोड़ा सा चटपटा पसंद हो तो डेढ़ चम्मच मिर्च डाल दीजिएगा।
अब दो से तीन चम्मच पानी डाल के मसालों की हम अच्छी तरह से बुनाई करेंगे। तो जैसे ही मसाले भुने जाएँ उसके बाद इसमें मैंने ले लिए थे चार टमाटर। मेरे पास थे छोटे साइज़ के, इसलिए मैंने चार लिए और उनका पेस्ट बना लिया है। अगर बड़े साइज़ के हों तो तीन ले लीजिएगा और इसका पेस्ट बना के डाल दीजिएगा। इन सारी चीज़ों का पेस्ट बना के डालने से ग्रेवी बहुत अच्छे से रेडी हो जाएगी। अब हम टमाटरों को भी थोड़ी देर कुक कर लेंगे क्योंकि टमाटर जो हैं वो इसमें पानी होता है। तो ये देखें तीन से चार मिनट के बाद टमाटर का सारा पानी ड्राई हो गया है और टमाटर अच्छे से कुक हो गए हैं, ऑयल भी सेपरेट हो चुका है। अब हम इसमें दोबारा से एक कप पानी डाल देंगे ताकि हम अच्छी तरह ग्रेवी बना सकें। जब हम एक कप इसमें पानी डाल देंगे तो उसके बाद फिर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी जो है वो ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद तो आप स्किप कर दीजिएगा। तो मैं यहाँ पे एक चम्मच डाल रही हूँ क्योंकि मुझे तो अच्छी लगती है। इसके बाद एक और चीज़ बहुत ही ख़ास वो है आलू का मिक्सचर। मैंने आपको बताया था कि थोड़ा सा आलू का मिक्सचर बच गया है तो वो भी ग्रेवी के टाइम पे ही हम इसमें ऐड कर देंगे। तो आलूओं का मिक्सचर जब हम ग्रेवी में डालेंगे इससे एक तो ग्रेवी जो है वो गाढ़ी सी हो जाएगी और दूसरा उसमें बहुत ही मज़ेदार फ्लेवर आ जाएगा। इसीलिए जब आलूओं का मिक्सचर बच जाए तो उसे ग्रेवी में ज़रूर डालिएगा, उससे बहुत ही मज़ेदार फ्लेवर आएगा। अब इसके बाद हमने जो फ्राई किए थे बैंगन वो डाल देंगे। तो उसमें जो है अब ये वाली साइड जो है जो कुक नहीं की थी वो वाली हम ग्रेवी में रखेंगे और दूसरी साइड जो हम कुक कर चुके हैं क्योंकि वो मैंने सात से आठ मिनट तक फ्राई कर लिए थे, इसलिए एक साइड इसकी ये देखें आपको नज़र ही आ रही है कि ये कुक हो चुकी है। और बैंगन की पहचान ये होती है कि इसकी स्किन जो है वो थोड़ी नरम पड़ जाती है, जिससे बैंगन का पता चल जाता है कि ये कुक हो गए हैं। अब इसे भी मैंने पंद्रह से बीस मिनट के लिए लो फ्लेम पे दम पे रखा था। तो ये देखें बैंगन जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अगर आपको लगे कि अभी थोड़े से हार्ड है तो आप मज़ीद पाँच से सात मिनट लो फ्लेम पे रख लीजिएगा। और बिल्कुल एंड में हम हरा धनिया और हरी मिर्चों से गार्निश कर लेंगे। यहाँ पे मैं इसे पलटूंगी नहीं क्योंकि मैंने इसे फ्राई कर लिया था तो एक साइड को उसी वक्त कुक कर लिया था जो आलू वाली साइड थी, बस दूसरी साइड को कुक करना था वो मैंने ग्रेवी में कुक कर ली है। तो आपने इसी तरह करना है और उस तरह से हरी मिर्चें और हरे धनिए से गार्निश करके सर्व कर दीजिएगा। जब हरी मिर्चें भी डाल देंगे तो उसके बाद जो है मज़ीद इसे एक से दो मिनट और मैं दम पे रख दूँगी ताकि हरी मिर्च भी थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। तो दो मिनट के बाद ये देखिए बहुत ही मज़ेदार से आलू बैंगन की रेसिपी जो है वो तैयार है। तो आपने मेरी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में भी शेयर कर दीजिएगा। तो इसके साथ ही हम फिर मिलेंगे एक और नई मज़ेदार रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।